फ्रेंड्स, आज के हमारे वीडियो का टॉपिक रहेगा ऑन his blindness. ये एक पर्सनल सोनेट है John Milton, जो 1608 से 1674 तक रहे। इन्होंने इस पोएम के थ्रू ये बताना चाहा है कि अगर एक इंसान अंधा हो जाता है अगर किसी की आँखों की रोशनी चली जाए तो उसके लिए ये संसार कितना चौड़ा और काला दिखने लगता है। इन्होंने इस सोनेट में अपने जीवन के दुखों के बारे में बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं on his blindness. When I consider how my light is spent. Friends, when I consider, यहाँ पे कंसिडर का मतलब होता है विचार करना या सोचना। सो John Milton बताते हैं व्हेन आई कंसिडर, जब मैं विचार करता हूँ how my light is spent. My light is spent means उनकी आँखों की रोशनी कैसे चली गई। इस पूरी लाइन का मतलब होगा कि जब मैं विचार करता हूँ कि मेरी आँखों की रोशनी कैसे चली गई। Ere half my days in this dark world and wide. Ere का मतलब होता है आधी उम्र। फ्रेंड्स, जब मिल्टन अपने जीवन के आधी उम्र को भी नहीं पूरी किए हुए रहते हैं तब उनकी आँखों की रोशनी चली जाती है। वे अभी 40 वर्ष की अवस्था में ही रहते हैं तभी उनकी आँखों की रोशनी चली जाती है। Ere half my days in this dark world and wide. वे बताते हैं कि अगर किसी मनुष्य की आँखों की रोशनी चली जाए तो उसके लिए ये संसार कितना डार्क और वाइड मीन्स चौड़ा होने लगता है। यानी जब वो बोलते हैं कि जब मैं सोचता हूँ कि मैंने अपने जीवन की आधी उम्र भी पूरी नहीं की तो मेरे आँखों की रोशनी चली गई। एंड that talent वो and that one talent which is death to hide. और वन टैलेंट जो उनके अंदर लेखनी की जो टैलेंट थी, उनके अंदर जो गुण था एक लेखक का, which is death to hide, वे उसको छिपाना मृत्यु के समान समझते हैं। उनको ऐसा लगता है कि जो मेरे अंदर का टैलेंट है वो उसको छिपाना मृत्यु के समान होगा। Lodged with me useless. Useless का मतलब होता है बेकार और लॉगेड मीन्स होगा पड़ा हुआ या रखा हुआ। वे कहते हैं कि जो मेरे अंदर लेखनी का गुण है वो मेरे साथ ही है और बेकार सा हो गया है मेरे अंधे होने के बाद। Though my soul more bent, लेकिन अपने अंधे होने के बाद भी कभी उसको क्या करते हैं, उनके अंदर बेंट का मतलब होता है उत्सुकता, यानी अभी भी उनके अंदर उत्सुकता है कि वे कुछ करें। फ्रेंड्स, इन चारों लाइंस का मैं फिर से आपको हिंदी बताता हूँ। When I consider how my light is spent, जब मैं विचार करता हूँ कि मेरी आँखों की रोशनी कैसे चली गई। Ere half my days in this dark world and wide, जब मैंने अपने जीवन की आधी उम्र भी पूरी नहीं की थी तो मेरी आँखों की रोशनी चली गई और ये संसार मेरे लिए चौड़ा और काला हो गया। And that one talent which is death to hide और जो मेरी लेखनी के टैलेंट थी, जो गुण थी, वो भी क्या है, मेरे लिए छिपाना मृत्यु के समान हो गया है। Lodged with me useless though my soul more bent और वो लेखनी का गुण मेरे साथ पड़ा हुआ बेकार सा हो गया है, फिर भी मेरे अंदर उत्सुकता है कुछ करने की। To serve therewith my maker. Poet क्या करना कहते हैं, फिर भी अपने अंधे होने के बाद भी वे सर्व करना चाहते हैं। यहाँ मेकर का मतलब होगा गॉड या भगवान से बनाने वाला, यानी भगवान उन भगवान ने उनको बनाया है तो वो क्या करना चाहते हैं, अपने कविता के माध्यम से उन्हें सर्व करना चाहते हैं। And present my true account, और जो उनकी जीवन की ट्रू अकाउंट है यानी सच्ची जो घटना है उसको क्या करना चाहते हैं, अपने भगवान के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं। Lest he returning chide. Friends, यहाँ चाइड का मतलब होगा डांटना या फटकारना। वे अपने जीवन की जो ट्रू अकाउंट्स है उसको मेकर से यानी भगवान के सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं, जिसके वजह से उनको डांट ना पड़े। Doth God exact day labour light denied. यहाँ पे एग्जैक्ट का मतलब होता है सोचना या विचार करना। वे सोचते हैं क्या भगवान, डे लेबर का मतलब होगा कठिन परिश्रम या कार्य करवाना, लाइट डिनाइड यानी जो अंधे हो गए हैं। वे सोचते हैं क्या भगवान उन लोगों से भी कार्य करवाएँगे जो बिल्कुल ही अंधे हो गए हैं। आई फॉन्डली आस्क, फॉन्डली का मतलब होता है मूर्खतापूर्वक। वे एक मूर्ख की भांति सोचते हैं क्या भगवान उन लोगों से भी कार्य करवाएँगे जो बिल्कुल ही अंधे हो गए हैं। But patience to prevent, patience यानी धैर्य अंतरात्मा होता है, पेशेंस का मतलब होता है हमारी अंतरात्मा। फिर उनकी अंतरात्मा से आवाज़ आती है, उन्हें धैर्य बताता है कि ऐसा नहीं है। That murmurs soon replies. Friends, यहाँ मर्मर्स का मतलब होता है बड़बड़ाना। वे ऐसा बड़बड़ाते हैं, अपने मन में विचार करते हैं कि क्या भगवान उन लोगों से भी कार्य करवाएँगे जो अंधे हो चुके हैं। God doth not need either man's work. वे फिर सोचते हैं कि भगवान को किसी की, किसी भी मैंस वर्क यानी किसी भी मनुष्य के कार्य की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें किसी भी कार्यों की आवश्यकता नहीं होती है, और his own gift, और ना ही किसी के गिफ्ट की आवश्यकता होती है।
Who best his bear mild yoke. Friends, यहाँ योक का मतलब होता है कि जो लोग भगवान और उन्हें कोई प्रॉब्लम्स हो जाती है तो वे भगवान का दिया हुआ गिफ्ट समझ लेते हैं और उस वैसे ही उसको झेलते रहते हैं। They serve him best, his state is kingly. State मतलब राज्य होता है, किंगली मतलब विस्तृत, यानी जो भगवान का स्टेट राज्य है वो क्या है, बहुत ही विस्तृत है। Thousand and his binding speeds, और हजारों जो लोग हैं वो क्या करते हैं, भगवान की इच्छाओं के जो उनका निर्देश है उनकी पालन करते रहते हैं। स्पीड मतलब तीव्र गति से भगवान का जो इंस्ट्रक्शंस है उसको क्या करते हैं, पालन करते रहते हैं। एंड पोस्ट और land and ocean without rest, जो लैंड्स मीन्स भूमि और ओशंस का मतलब होगा समुद्र, यानी वे लोग जो हैं हजारों क्या करते हैं, ज़मीन और समुद्र में भी बिना किसी रेस्ट के, बिना रुके हुए, बिना थके हुए अपने कार्य को पूरा करते रहते हैं। They also serve who only stand and wait, और कुछ लोग क्या करते हैं, सर्व करना चाहते हैं और अपनी प्रतीक्षा किए रहते हैं कि कब उनकी बारी आए और उसका सर्व करें, यानी अपनी धैर्य हमें नहीं खोना चाहिए और अपनी बारी की प्रतीक्षा करते रहना चाहिए। फ्रेंड्स, ये रहा हमारा वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।